हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका paradise educator चैनल में। आज हम Class 10th maths के पहले चैप्टर Real Number का एग्जाम्पल नंबर थ्री आपके लिए लेकर आए हैं। ये एग्जाम्पल आपको rs aggarwal में मिल जाएगा। क्या है example? Show that any positive odd integer is of the form four m plus one, four m plus three for some integer m. अब इस क्वेश्चन में हमें क्या प्रूफ करना है? हमें ये प्रूफ करना है कि मान लीजिए कोई भी एक positive odd integer है, वो किस फॉर्म का होता है? वो four m plus one form का होता है, four m plus three form का होता है, four m plus five form का होता है और इसी तरीके से होता है। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, एज्यूम कर लेते हैं, let n be any positive odd integer. हमने एज्यूम कर लिया कि n कोई भी एक positive odd integer है। ठीक है, तो अगर हम n को फोर से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या होगा, हमें एक इवन नंबर मिलेगा। आपको पता है कि मान लीजिए कोई भी एक नंबर n है जो कि ऑड है, अगर आप उसे टू से मल्टीप्लाई करो या फोर से मल्टीप्लाई करो या सिक्स से मल्टीप्लाई करो या किसी भी इवन इंटीजर से मल्टीप्लाई करो तो आपको क्या होगा, आपको एक इवन नंबर मिलेगा, ये आपको पता है। और जब भी आप उसमें वन ऐड कर दो, ठीक है, इस नंबर में अगर हम वन ऐड कर देते हैं तो हमें क्या मिल जाएगा, तो हमें एक odd integer या ऑड नंबर मिल जाएगा। तो यही चीज़ हमें इस क्वेश्चन में प्रूव करनी है कि किसी भी ऑड पॉजिटिव इंटीजर में अगर हम किसी इवन नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं, जो कि इस क्वेश्चन में फोर दे के रखा है कि अगर आप किसी भी ऑड पॉजिटिव इंटीजर में फोर से मल्टीप्लाई करते हो तो आपको इवन मिलेगा, और उस इवन नंबर में अगर आप वन ऐड कर दो, थ्री ऐड कर दो, फाइव ऐड कर दो या कोई भी odd integer ऐड कर दो तो आपको ऑड पॉजिटिव इंटीजर मिलेगा। यही हमें प्रूव करना है। ठीक है, तो let n be any positive odd integer, ठीक है, और if we divide n by four we get m as quotient and r as remainder. ठीक है, ये हो गई सेकंड इक्वेशन। तो अगर हम इस सेकंड इक्वेशन को यूक्लिड लेमा के फॉर्म में लिखें तो कैसे लिखेंगे? n जो कि हमारा डिविडेंड है उसे हम किससे डिवाइड कर रहे हैं, फोर से, तो फोर हमारा हो जाएगा डिवाइजर। हमें m quotient मिल रहा है मतलब फोर एम, और r reminder मिल रहा है मतलब प्लस are. तो ये हमारी यूक्लिड डिवीजन लेमा के फॉर्म में हमने इसको लिख लिया, ठीक है ना। तो अगर हमें ये प्रूफ करना है कि फोर एम प्लस वन एक पॉजिटिव और इंटीजर है, फोर एम प्लस थ्री एक पॉजिटिव और इंटीजर है, तो हमें क्या करना होगा, हमें इस n की जगह इन वैल्यू को रख देना होगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम n की जगह फोर एम प्लस वन रख रहे हैं, putting n equals to four m plus one, ठीक है। तो फोर एम प्लस वन रखने पर हमें फोर एम प्लस आर के बराबर मिल रहा है। तो यहाँ से आपको r की वैल्यू जो मिल जा रही है वो मिल जा रही है वन, मतलब रिमाइंडर आपको मिल गया वन, ठीक है। अगर इस चीज़ को और अच्छे से समझें तो आप देख पा रहे होगे कि आप किसी भी ऑड नंबर को, मान लीजिए सेवन है, ठीक है, सेवन को अगर आप टू से डिवाइड करते हो जो कि एक इवन नंबर है, और यहाँ पे इस केस में फोर एक इवन नंबर था, ठीक है, तो आपको वन एज अ रिमाइंडर मिलता है, जो कि ये कंफर्म कर देता है कि हमारा सेवन एक ऑड नंबर है। उसी तरीके से अगर इस एग्जांपल की बात करें, n, अगर n four m plus one रख देते हैं हम, मतलब क्या, अगर n की जगह हम नाइन रख देते हैं, m, इसकी फोर एम प्लस वन की जगह नाइन रख देते हैं और इसे हम फोर से डिवाइड करते हैं तो फोर टू ज़ा एट, रिमाइंडर बचेगा वन, जो कि ये शो कर रहा है कि हमारा नाइन एक पॉजिटिव odd integer है, ठीक है, जो किस फॉर्म का है, जो कि इस फॉर्म का है, four nine is equal to four into two plus one के फॉर्म का है, मतलब क्या, फोर एम प्लस वन के फॉर्म का है। I hope आपको ये बात समझ में आ गई होगी। अब क्या करेंगे, अब हम n की जगह फोर एम प्लस थ्री रखेंगे और देखेंगे कि क्या फोर एम प्लस थ्री भी एक पॉजिटिव odd integer है। चलिए सॉल्व करते हैं। अब हमें यूक्लिड डिवीजन लेमा से इक्वेशन मिली थी फोर एम प्लस आर, ठीक है। अब n की जगह हम रखते हैं four m plus three, four m plus three जब हमने n की जगह रख दिया तो हमें कुछ इस तरीके से इक्वेशन मिली। तो यहाँ से हमें r की वैल्यू मिल जाएगी थ्री, मतलब रिमाइंडर थ्री आ गया। अब रिमाइंडर थ्री आने का मतलब ये है कि जब भी आप किसी नंबर को, मान लीजिए एक नंबर है सेवन जो कि एक पॉजिटिव odd integer है, हमें ये पता है, लेकिन अगर हम इसे प्रूव करेंगे तो कैसे प्रूव करेंगे, तो हम इसे फोर से डिवाइड करते हैं, फोर वन ज़ा फोर, तो हमें रिमाइंडर मिल जाता है थ्री, ठीक है ना, जो कि ये प्रूव कर दे रहा है कि थ्री क्योंकि एक रिमाइंडर है ऑफ रिमाइंडर है इस वजह से ही सेवन हमारा क्या है, सेवन हमारा एक पॉजिटिव odd integer है। क्या है ये, एक पॉजिटिव odd integer है, जिससे हमने ये प्रूव कर दिया कि four m plus three m की किसी भी वैल्यू के लिए एक पॉजिटिव odd integer होगा। दूसरे एग्जाम्पल से अब अगर हम बात करें, अगर हम इलेवन ले लेते हैं और इसे हम फोर से डिवाइड कर देते हैं, फोर टू ज़ा एट, बचेगा रिमाइंडर थ्री। क्योंकि यहाँ पे थ्री रिमाइंडर बच रहा है, इसका मतलब क्या है कि ये इलेवन भी हमारा एक पॉजिटिव odd integer है, ठीक है ना। तो यही इस क्वेश्चन में हमें प्रूव करना था कि फोर एम प्लस वन एक पॉजिटिव odd integer है और फोर एम प्लस थ्री भी एक पॉजिटिव odd integer है। इसी तरीके से आप फोर एम प्लस फाइव को भी प्रूव कर सकते हो, फोर एम प्लस सेवन को भी प्रूव कर सकते हो, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गई होगी ये वीडियो। अगर अच्छी लगी हो तो Like और शेयर करिएगा। अगर आपके मन में कोई कंफ्यूजन हो तो कमेंट करके हमसे ज़रूर पूछिएगा। अगली वीडियो जल्द आएगी, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।